हे दोस्तों, अगर आप एक कोर इंजीनियरिंग ब्रांच के स्टुडेंट हो, खास करके इलेक्ट्रिकल या मेकेनिकल ब्रांच के तो गलती से भी इस वीडियो को स्किप मत करना देखो, आज आए दिन आपको ऐसे रिपोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे, कि आटोमेशन की वज़े से हजानों जाने वाली है, वही अगर इंड़स्री 5.0 के मेनेजेंडिकी बात करें, तो कौश्ट सेविंग करके प्रोड़क्टिविटी को बढ़ाने के लिए आटोमेश के लिए ये बात जानना बेहत ज़रूरी है, कि आखिर ये रेवल्यूशन उनके करियर पे कैसा पॉजेटिव या नेगेटिव इंपक्ट डालेगा, इस वीडियो में मैं आपको उसी इंपक्ट के बारे में समझाने की कोसिस करूँगा, साथ ही फ्री कोर्से एंड गाइड को स्टार्ट करते हैं बट क्या हो अगर हम अपने नजरियो को बदले, यानि की टेकनोलोजी को अपने रिब्लेस्मेंट का कारण ना बना कर, इसे अपने एबिलिटी को बढ़ाने का एक टूल माने, सोचना ज़रा इस बात पे, जानते हो इंडस्ट्री फाइपोंटों को जो मेन प्रोपोजिश हुआ था, जो कि एक ऐसा समय था जब इंडस्ट्री लैंडस्केप में एक ड्रास्टिक चेंज देखा गया है, जिसका मेन फोकस था डिजिटल ट्रांस्फोरमेशन, एफिशेंसी एंड पफोरमेंस को बढ़ावा देनी के लिए, इंडस्ट्री में स्मार्ट मशीन एंड र ना किवल मशीनों और आटोमेशन तक सिमीत हैं, बलकि इसमें यूमेन सेंट्रिक अप्रोच पे काम किया जा रहा है, यानि कि एक ऐसा फिचुरिस्टिक विजन है, जहां पे यूमेन एंड टेकनोलोजी एक साथ आपस में मिलके काम कर पाएंगे, इंडस्ट्री 4.0 एंड 5.0 में बस एक मेन डिफरेंट्स है, तो चलो अब हम उन टेक ट्रेंड्स की बात कर लेते हैं, जो कि इंडस्ट्री 5.0 से रिलेटेड है, और जिने हमें जरूर याद रखना चाहिए, फास्ट इस कोलाबरेटिव रोबोट्स, देखो रोबोट्स बहुत टाइप के होते हैं जिसमें की एक स्पेसल टाइप होता है, कोबोट्स ये ऐसे रोबोट्स होते हैं, जो कि हुमेन बिंग्स के साथ कॉलाब करके, यानि की मिल जूल के काम कर सकते हैं, इनमें एडिशनल सेप्टी फीचर्स होता है, और एक युमेन इंटेलिजेंस होता है, ताकि ये बिल्कु human की तरह behave करें, जिससे की human labor की efficiency को बढ़ाय जा सके, ऐसे robots में generally AI, machine learning and data science जैसे technology का use किया जाता है, second tech trend है sustainability, इंड़स्ट्री 5.0 में नाकिवल इंड़स्ट्री के growth के बारे में सोचा जा रहा है, बलकि कैसे हम इस planet को save कर सकते हैं, यानि कि अपने environment को बचा के रख सकते हैं, उस भी खासा द्यान दिया गया है, जिसकी वज़े से green energy and sustainable energy resources पे focus किया जा रहा है, इस concept में mainly raw material source को analyze करना, waste generation का proportion करना और industry की वज़े से environmental impact को कम करने पे focus किया जा रहा है, third major change factories को लेके है that is smart factory, यानि कि जैसा कि industry 4.0 में जो जो digitalization के concept थे, उन सभी को industry 5.0 में भी carry forward किया बट इसमें technologies को advanced level पे use किया जाएगा, like IOT, machine learning, artificial intelligence, cloud computing, cyber security and many more, overall इस industrial revolution में ना केवल productivity and efficiency को बढ़ाने की बात की गई है, बलकि environmental condition को better बनाने और human centric approach को बढ़ावा देने पे भी main focus किया जा रहा है, so ये है वो main changes यानि कि tech trend जो कि industry 5.0 में लीड करेंगे, जैसा कि मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि इस revolution में human centric approach को बढ़ावा दिया जा रहा है, बट उसमें भी वैसे humans being को involve किया जाएगा, जो कि technology के साथ अपने skill sets को change करने में believe करते होंगे, अगर आप पुराने concept को लेके चलोगे, then आप इस industrial revolution में fit नहीं बैट पाओगे, इसके लिए आपको technology में आ रहे major changes को adopt करना होगा, उनसे related skills को सीखना होगा, अगर मैं skill set को define करूँ तो artificial intelligent skill, machine learning skills, data science skills, cloud computing skills, cyber security skills, robotics and automation skills, ये कुछ major skills बनते हैं, जो कि engineers को जल्दी से जल्दी सीख लेना चाहिए, ओके, तो चलो आप जानते हैं उन free courses के बारे में, सबसे पहला platform है, future skill prime, आप इस page पे आओगे, यहाँ पे आपको courses का उपर column दिखेगा, इस पे click करो, यहाँ पे आपको sideway filter वाला option दिखेगा, तो simply आपको domain में जाना है, artificial intelligence, big data, cloud computing, internet of things, cyber security and robotics process and automation, इन सभी domains को select कर लेना है, दन नीचे आपको option मिलेगा free और paid, क्योंकि आपक filter अप्लाइ करोगे, आपके सामने वो सारे free courses आजाएंगे, जो कि इन सभी domains related है, इने आप एक एक करके अपने हिसाब से enroll कर सकते हो, इन में आपको कुछ practical set भी मिलेंगे, जिससे कि आप अपने hands-on experience को भी enhance कर पाओगे, second platform है NPTEL, basically एक ऐसा platform है, जहाँ पे आपको IIT के professors दो लेने का NPTEL courses, तो जो जो domain मैंने आपको बताएं, like big data, तो simply आपको यहाँ पे big data search करना है, और यहाँ पे आप देख सकते हो, big data related जितने भी free courses है, आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, third platform है gooey.in, यह एक बैहतरीन platform है, AI related skills सीखने के लिए, जो की industry 5. होगा, सबसे major part है, website पे आ आप से courses को find out कर सकते हो, example के लिए अगर आप cyber security सीखना है, तो C वाले कोलम में आपको cyber security मिल जाएगा, जिस भी domain की जानकारी आप लेना चाहते हो, आप यहाँ से free में सीख सकते हो, अब आपके मन में confusion create होगा, कि हम सुरुआत कहां से करे, इसको अच्छे तरीके से समझने क लिए आप मेरी पुरानी वीडियो को देखो, जिसमें की मैंने particular job role की हिसाब से roadmap तयार किया है, example के लिए machine learning engineer कैसे बने, robotics and automation engineer कैसे बने, data scientist कैसे बने, जो की industry 5.0 से related है, तो आप मेरी वीडियो के थुरु गाइडलाइन ले सकते हो, जो वीडियो में आपको सबसे अच्छा लगे आप उसको चूज करो, वीडियो के थुरु गाइडलाइन लो and free courses के थुरु अपने skills को develop करो, ये एक simple तरीका होगा, industry 5.0 में अपने career को secure करने का, overall continuous learning ही आपको इस tech era में आगे बनाए रखने में help करेगा, तो दोस्तों ये थी पूरी जानकरी, अगर ऐसी informative वीडियो अपने का छ